यह माता के लिए मेरी कहा है कि मन के द्वन्द भी आँखों से पढ़ लेती है लोग यूँ ही नहीं कहते कि मात सब जानती है उदासी की वाक्त के लिखी कविता है कहा है कि उदास रहने का बहाना चाहिए उदास रहने का बहाना चाहिए दर्द हमें वही पुराना चाहिए उदास रहने का बहाना चाहिए दर्द हमें वही पुराना चाहिए गर आस बंधाई दिल में तूने तो वादे को निभाना चाहिए दिल में रखकर दर्द बढ़ेगा तिल में रखकर दर्द बढ़ेगा हाले दिल को बताना चाहिए वो समझे न समझे ये उसकी अदा तुम्हे तो प्यार जताना चाहिए अगली पंक्ति है कि हर वक्त परदे में रहते हो कुछ वक्त तो चौपाल में बताना चाहिए आखरी पंक्ति है इसका विता कि कि बुलाने के लिए सोचा भी इसी वज़ा से तुम्हें याद करने का बाहरा चाहिए उसके बाद एक छोटा सा ख्याली है और ये बेरुजगार के वक्त का लिखा हुआ है जब आप अताश होते हैं निराश होते हैं तो कहा है कि आता होगा क्वाब जरा रस्ते में है औरादो का मेरे हाल जरा खस्ते में है ख्वाहिश अधूरी क्यों रही पूछा मालिक से तो कहा इमानदारी का दाम जरा सस्ते में है यह आखरी कविता है कंटेक्स इसका है कि जब आप मूवाण करना चाहते है बड़ अभी भी शौर नहीं है असमंजस में है तो उस खयाल के साथ लिखी गई कहा है कि चलो फिर से ख्वाहिश की नजर ढूंडे दिल के बदले दिल लगी ना मिले तो दिल के बदले दिल लगी ना मिले तो दूसरा कोई दिल जिगर ढूंडे और ये पंदिय के हर कोई नहीं जजबात के काबिल यहाँ हर कोई नहीं जजबात के काबिल यहाँ चलो अपनों में ही अपनी कदर ढूंडे किसी और का वो हो चुका पर माने ना मन उसके दिल में मेरी जगह मगर ढूंडे और आकरी पंक्तिय है कि बाग में मैं कभी फला ही नहीं बीहड का की कर हूँ बता देना कोई अगर ढूंडे इसी के साथ अपनी वाणी को विराम देना चाहूंगा आप से बदने वादे